यह है प्रदीप कुमार जो कि एक बिजनेसमेन है फ्रॉम एम्दाबाद and 52 एज में जी हाँ बावन साल की उमर में यहाँ प्रदीप कुमार ऐसे इकलौते नहीं है, हमारे इंडिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आज भी अपने सपनों को पूरा करने में लगे हुए प्रदीप कुमार जैसे लोग गर्स रखते हैं, जब मैंने यह स्टोरी पढ़ी थी तो I was really inspired और मेरा तो दिन बन गया था, शायद आज आपका भी दिन बन जाएगा, बट यह कितना ज़ादे इंपॉर्टेंड है कि सुसाइटे में हर एच के लोग पढ़े लिखे हो ताकि वो अपने सपने पूरे कर सके। But on the other side, यह images शायद आपको दुखी कर देंगी और यह सोचने पर मजबूर कर देंगी कि हमारे एटेक सेक्टर के स्टार्टप के साथ आखिकार प्रॉब्लम क्या है? बस सीखने की चाहा है Startups going in for massive layoffs Most of these startups that have had massive layoffs are from the e-commerce and it-tech picture So these layoffs happened across multiple edtech startups in India in 2022 Because बहुत सरी edtech startups बहुत तेजी से उपर बढ़ गई थी और फिर यह उतनी ही तेजी से नीचे गिरती है Because funding ना मिलने की वज़े से, cost cutting के नाम पे, expenses कम करने के नाम पे यह सारी edtech companies mass में अपने employees को layoff करती है But क्या आपको लगता है कि यह सारी companies कभी सोचती होंगी कि उन employees पर आखिरकार क्या बीती होगी जिने यह एक जटके में ऐसे बाहर निकाल देते हैं Byjus and Unacademy इस साल अभी तक 1000 से भी ज़ादा employees को fire कर चुके हैं What is the reason for this contrasting image of our education system यह edtech sector जहां पर एक तरफ 52 years की age में परदीब कुमार जैसे लोग नीट exam clear कर रहे हैं और वहीं दूसरी तरफ Byjus and Unacademy जैसे companies 1000 से भी ज़ादा लोगों को एक साथ ऐसे fire कर देती है सो इसका reason जानने के लिए हमें थोड़ा past में चलना होगा चराद 12 बजे से कंपोना lockdown होने जा रहा PM Modi announced the national lockdown and this is what India witnessed in the last 12 months COVID-19 लोगों की जिंदगेव में problems ही problems लेके आया था बट इन edtech sector की companies के लिए COVID-19 एक बरदान साबीत हुआ because वो दो साल लगातार schools बन रहे थे and suddenly in edtech sector की companies का online education model बहुत ज़्यादा successful बन गया and it started fulfilling the gap in our traditional education system and जैसे जैसे students, parents in edtech companies के customers बनते गए वैसे वैसे इन edtech companies की valuation, इनके demand, इनके revenues और इनकी funding भी वैसे ही बढ़ते गए and it's not a surprise कि वो last 2 सालों में 5 edtech companies unicorn बनी थी so आईए अब देखते हैं कि COVID-19 के time इन edtech sector की companies की funding में कितना ज़्यादा इजाफा हुआ था so अगर हम 2019 की बात करें तो जो भी edtech sector में companies थी उनको combined 500 million million dollars की funding मिली थी वहीं दूसरी तरफ 2020 में ये funding 10 गुना तक almost बढ़ गई थी and it reached around 4.7 billion dollars and उसमें से 1.9 billion dollars तो by juice को ही funding मिली थी and ये सिलसिला 2021 में भी continue रहा और ये funding 50% तक almost बढ़ी and it reached around 6 billion dollars but COVID में suddenly ये edtech sector सारे VCs और investors का favorite क्यों बन गया था तो जब भी ऐसा कोच हो तो हमेशा याद रखना कि इसके पीछे कोई ने कोई interesting story या बहुती glamorous story बेची जा रही होगी and the story is कि it was predicted that by 2025 our Indian edtech sector market will reach 30 billion dollars और उससे next 5 सालों में it will increase by 10x like 30 billion dollars से वो 300 billion dollars पहुँच जाएगा so आप देख सकते हैं कि क्योंकि exceptions इतनी जादा बड़ी-बड़ी की जा रही थी इस वज़े से सारे VCs और investors इस edtech sector के इस bubble का या इस growth का पार्ट बनना चाहते थे and data के according 2019 में इंडिया में 9000 से भी जादा edtech स्टार्ट अप से so यह clear है कि इन edtech sector companies के लिए COVID-19 ने वर्दान बन के आया now fast forward to 2022 अब देखते हैं कि suddenly इस sector में ऐसा क्या बदलाब हो गया तो सबसे बड़ा reason जो इस sector आज struggle कर रहा है उसका यह था कि schools and colleges अब reopen हो गए है वो traditional way में जैसे offline mode में चलते थे वैसे चलना start हो गया and second सबसे बड़ा reason यह आ जाता है कि funding की बहुत ज़्यादा कमी हो रही है because हर जगा हर global market में interest rates बढ़ाये जा रहे हैं market से liquidity को कम किया जा रहा है इस वज़े से जो funding इन startups को मिलती थी वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है and that is why these edtech startup companies are struggling right now so जैसा कि हमने देखा था कि 2021 में edtech sector की companies को 6 billion dollar की funding मिली थी वहीं अगर हम इस साल का data देखे तो August 15, 2022 तक इन edtech sector की companies को सिर्फ 2 billion dollar की funding मिली है जो कि last year के comparison में almost 66% का गिरावट हमें देखने को मिल सकता है and even though अभी साल खतम होने को बाकी है but जो यह funding winter है यह ऐसे ही चलने की पूरी-पूरी उमीद है और इनकी funding में बहुत जादा increase होने का भी potential या future prospect नहीं देख रहा actually these startups are more like a vampire जैसे vampire don't make their own blood they had to rely on somebody else blood so that they can survive वैसे ही ad tech companies के start ups है उनको बहार से external funding venture capitalist investors की funding पर dependent रहना पड़ता है because more or less these ad tech companies do not have their own profits mostly के तो नहीं है and to make the things even worse इस sector में जो top two companies है by juice and unacademy उन दोनों ही companies की जो brand reputation है उनकी marketing tactics है या उनकी ethics है लोग उनको बहुत ही ज्यादा questioning करते हैं and these questionable marketing practices have only made the things worse for this sector वोलने में अच्छा नहीं लग रहा but this can be called as the tip point जहां से massive layoffs होना start हो गई थी so अब बात करते हैं the main reason for massive layoffs so सबसे बड़ा reason massive layoffs का यह है funding crunch and slowing growth because most of the ad tech startups are not self sustainable यह funding के साहरे ही चलते आ रहे थे इसलिए अब इने massive layoffs करने पड़ रहे हैं but इसका एक तोड निकाल लिया है इन net tech sector के companies ने companies like Vedantu and Unacademy वो अपने teachers को ही अब अपने new sales force बना रहे हैं so teachers को ही pressurize किया जा रहा है कि वो viral videos create करें और sales target को meet करें and obviously यह pressure बहुत सारी teachers के लिए भारी भी पड़ रहा है so last महिने teachers day के occasion पर country की second most valuable ad tech firm जी हाँ Unacademy बैंगलोरू में एक offline flagship event host करने वाली थी but suddenly last moments पर यह plan change कर दिया गया और फिर यह event मात्र एक YouTube live stream बनके रह गया but हाँ उस events में कुछ major announcements की गई within a couple of hours कि Unacademy has launched around 50 new YouTube channels और उस acquisition को भी public बनाया गया where they said that they have acquired Gate Academy जो के test preparation firm है but एक interesting point note करने वाला यह है कि there are many YouTubers जिनके millions of followers हैं but कोई भी ad tech world से कोई लेना देने नहीं है education sector से भी कोई लेना देना नहीं है उन्होंने भी Unacademy join किया so this is like more or less same चीज हो जाएगी कि कच्चा बदाम वाला singer जिसका एक वीडियो के वाइरल हुआ वो आके अब लोगों को traditional singing सिखाए so अब यह तो समझी सकते हैं कि यह कोई ऐसा step नहीं लेया गया था जिससे students को को help हो बलकि यह एक marketing strategy थी to acquire new customers, to acquire new students बले ही quality of education इससे खराब हो जाए इसके अलावा Unacademy के COO विवेक सिना के speech में भी जो pointers बढ़ा चड़ा कर दिखाए गए थे वो थे watch time and subscriber growth on their website as well as YouTube channel जो शायद मुझे नहीं लगता कि किसी education company को judge करने के लिए एक अच्छा parameter है बट इस चमक धमक से दूर, a dark reality was only known to Unacademy teachers due to shortage of funding and slow revenue growth, Unacademy के उपर एक तलवार लटक रही है to maintain its growth and because अब COVID जैसे वो जो sales में बूम आया था वो possible नहीं है, marketing budget और बहुत सारे employee benefit programs को भी खतम कर दिया गया so ultimately teachers के उपर ये तलवार लटकाई जा रही है कि you should stand at the front line to get more new students no matter what it takes so एक committee faculty member जिन्होंने अपनी job छोड़ी Unacademy में में के महीने में उन्होंने अपनी statement में बताया कि हर महीने teachers को emails पर emails किये जा रहे थे with an updated and revised sales target मतलब उन पर pressure बनाया जा रहा था कि आप इन sales target को पूरा करो for example अगर किसी teacher की basic salary एक लाक रुपे थी तो उन पर pressure बनाया जा रहा था कि आप at least 35 to 40,000 रुपीज की sales हर महीने hit करो और ये सारी चीजे जब उन teachers ने job join की थी last year तब ये sales target वाली चीजे बिलकुल भी उनके job profile में mentioned नहीं थी and teachers के लिए जो misery थी ये यहीं पर खतम नहीं होती हर महीने जो sales target को revise किया जा रहा था उन्हें लगतार बढ़ाया जा रहा था and एक teacher जिन्होंने recently an academy से अपनी job quit की उन्होंने बताया कि sometimes ये जो sales target थे ये उनकी basic salary से 5x तक जा रहे थे बलब उनको अपनी basic salary से 5x जादा तक की sales target को achieve करना था initially teachers को हर sales के time अपना individual referral code यूज करना पड़ता था 2020 में हर sales पर उनको 20% का commission मिलता था 2021 में ये commission आधा रह गया 10% और 2022 में आज की date में ये percentage commission बहुत ही कम है teachers के लिए इससे भी खराब बात अगर आप अपनी sales target achieve नहीं कर पाते तो आप salary cut के लिए त्यार हो सकते हैं so ये एक Bollywood dialogue मुझे याद आ रहा है कि जब तक तेरी पैर चलेंगे तब तक इसकी सासे चलेंगे so Unacademy की case में भी वही था कि जब तक तो sales target achieve करता रहेगा तब तक तुझे salary मिलती रहेगी हमारे एक source के coding जिसका हम यहाँ पे नाम नहीं ले सकते उन्होंने हमें बताया कि teachers who were making a sales of around 15 to 18 lakhs earlier वो आज की date में आधी भी sales नहीं कर पा रहे अब Unacademy की website पर teachers को rank किया जाता है based on the number of subscribers they have and minutes of content consumed so this is again a marketing gimmick because teachers इससे motivated होंगे कि वो viral content पर focus करे subscriber पर focus करे rather than being focused on quality of education and content so YouTube पर Vidantoo, Unacademy और Physics वाला जो कि एक और another adtech unicorn है उनको आजकल clickbait ही videos डालनी पढ़ रही है for example reels of teachers, dancing on trending songs या bloopers from live sessions so इन teachers को पढ़ाने की साथ साथ आजकल ये सब भी करना पढ़ रहा है just as to get more views and watch time and अगर आप sales target नहीं meet करते हैं तो इन adtech companies के लिए आपको निकालने का एक simple cost cutting का बहाना हो जाता है and you will be fired immediately and बहुत सारे teachers तो इन adtech companies को खुद भी छोड़ कर जा रहे हैं और वो offline खुद अपनी coaching स्टार्ट करें because वो originally teachers थे ना कि YouTuber, dancer और ये salesperson so इन companies ने उन्हों ये सब बना दिया so अब video के हम last part में बात करते हैं failure of retention rate, the plan misfired YouTube Unacademy के लिए starting से ही important रहा है in fact Unacademy के शुरुवात तो YouTube से ही हुई थी as a free service platform back in 2013 जहां पर initial 5 years में ही Unacademy got around 18 million views on its 50 channels so initially Unacademy का model यही था कि YouTube उनके लिए as a funnel act करेगा कि YouTube पे उनके बहुत जादा वियरशिप होगी वहाँ से कुछ लोग उनके platform पर आएंगे और उनकी premium services available करेंगे premium services कुछ भी हो सकते थी कोई on the spot classes या online classes या किसी competitive exams के लिए आपको किसी teachers का note access करने हो या उसके lecture access करने हो so यह model था कि free में वो YouTube पे audience acquire करेंगे और फिर उनको redirect करेंगे अपने platform पर so इसी strategic recording Unacademy ने जो भी YouTube पर popular teachers थे उनको target करना start किया deal यह होती थी कि आइदर वो उनका पूरा channel ही खरीद लेते थे या उनके channel को धी brand करके Unacademy में merge कर देते थे तो उनका plan यही था कि जो teacher के जो भी wears होंगे वो उनके platform पर आ जाएंगे और teachers को ऐसे अपने platform पर लेके आने के लिए वो उनको करोडों को package भी offer करते थे या अगर कोई teacher accept ना करे तो वो उनने as a part time teacher भी अपने platform पर लेके आ जाते थे तो इस time तक तो Unacademy का जो growth था वो बहुत ही जादा तेजी से हो रहा था फिर एक unusual turn आता है in 2020 जो भी teachers किसी YouTube channels के उपर काम कर रहे थे उन्हें एक group referral code दिया जाता था कि आप पूरी team मिलकर sales drive करो और जो भी sales के उपर आपको commissions या incentives मिलेंगे वो पूरी team में distribute होंगे और ये plan बहुत ही जादा successfully काम किया और Unacademy ने फिर उस plan को change करके individual referral code देना start कर दिया कि हर एक team में हर एक teacher के लिए एक अलग individual referral code हुआ करता था इससे हुआ ये कि within the group एक competition की feeling आना start हो गई जो team पहले एक साथ मिलकर drive करती थी sales और अच्छा content बनाती थी उसका focus अब individual incentives की तरफ जादा हो गया जिससे content quality बहुत जादा गिर गई और फिर Ann Academy ने teachers की ranking भी based on number of subscribers and watch time कर दी जिससे content की जो quality थी वो और जादा गिर गई इसके अलावा Ann Academy platform पर कोई भी as an educator register कर सकता था आपको कुछ demo classes देनी होती थी अगर उनको आपका काम पसंद आता था तो आपको गई contact भी दे दिया जाता था इसी subscriber और views की growth के पीछे बहुत सारे multiple YouTube channels launch किये गए थे obviously the plan misfired because बहुत सारे channel की वज़े से the students got confused and the retention rate fell जिसकी वज़े से teachers को ही फिर Ann Academy ने sales force बना दिया कि आप जाओ और अब हमारे लिए sales लेके आओ and जैसे कि मैंने वीडियो में पहले भी आपको बताय था कि यह जो sales target थे इसी की basis की उपर teachers की incentive और उनकी salary decide होती थी तो जो अच्छे teacher होंगे obviously उनका primary skill teaching था वो कोई sales person नहीं थे तो अच्छे teachers के जो incentives थे उनकी salaries वगरा drop होने लगी because वो शायद sales उतना अच्छा drive नहीं कर पा रहे थे और जो average teachers थे maybe वो उतने अच्छे teacher नहीं हो but maybe वो शायद अच्छे sales person थे जिसके वज़े से उनकी salary उनकी incentives बढ़ते गए but इसी income disparity की वज़े से unacademy में जो भी अच्छे teachers थे जो शायद अच्छे sales person नहीं हो but वो अच्छे teachers थे वो unacademy को छोड़ते गए because उनकी income बहुत ज़्यादा कम हो गई थी जो भी average teachers के comparison में and because unacademy का जो top management था senior management था वो भी unacademy को धिरे-दिरे छोड़ता गया so इस पूरी case study से ये तो शौर है कि adtech का जो future है अभी भी वो in a state of confusion है because जो भी नए-ने start-ups आए थे वो funding की base पे उनको बहुत ज़्यादा तेज growth मिली वो भी during covid times but अब क्योंकि चीज़े back to normal हो चुकी है offline classes, offline colleges, offline institutes भी start हो चुके है तो क्या अभी एट-tech platforms offline education के against या अपनी traditional education जो system था जैसे वो चलता आ रहा था उसके against compete कर पाएंगे कि नहीं ये देखने वाली बात होगे इसलिए आप देखेंगे कि जो बहुत सारे ad-tech startups है अब वो offline की तरफ भी बढ़ रहे है so वो अब hybrid model follow करना चाहते है for example unacademy ने भी अपनी बहुत सारे coaching institutes quota में भी recently open की है so hopefully आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो हमारी research हमारी मैनत अच्छी लगी हो तो please इस वीडियो को like जरूर करे और ये case study बहुत सारे लोगों तक अपने friends and family के साथ share करें ताकि उन्हें भी पता लगे कि ad-tech का जो future है अभी वो काफी ज़ादा uncertain है आपके क्या views है इस case study के related आपके क्या views है एट-tech के future के related जरूर हमें comment करके बताएं मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye and as always keep learning